सुच्छा हो वो सार करके और हनुमान जी के नाम करख दो जब घर से जब आपको फादा हो या तो दर्शन करें और चड़ा के चलें अप लोग हनुमान जी महराज के दर्शन कर पा रहे होंगे और इस वक्त हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहा है हनुमान जी महराज का जो सिंगार करते हैं डॉक्टर हन्वान दंद्रहुआ का प्रतेक मंगलवार सिंगार करने वाले माश्टर वाई सब जिनको सभी लोग कहते हैं, आई ये इन से मुलाकात करते हैं और जानते हैं कि किस तरह से डॉक्टर हन्वान दंद्रहुआ सरकार के चमतकारों से भक्त चमतकृत होते हैं माश्टर साहब, शर्वी भक्त लोग आपको सुन रहे हैं, उन भक्तों से दंदरगवा सरकार की महमा के बारे में क्या कहना चाहेंगे? बहुत अंद्रुगा सरकार की जह हैं, अमारे यहां सभी वक्ता आते हैं, सरद्दा लेकर रखें, अनुमान जी सब की मनोकान पूर करते हैं, बहुत बहुत दूर से सरद्दा लोग आते हैं, अनुमान जी की सेवा करते हैं, और अमारे यहां बहुत अच्छी अनुमान जी की आप तो सारा कहरे के रख दूपर अच्छा क그램 जिस तरह से वो सारा कियो वो सारा करके और नमान जी के नाम करके दो जब घर से जब आपको फादा हो जाए तो यहां दर्सन करें और चड़ा के चलें कि अनुए मंदीर करा है नोन करें जी की आहिस्म अनुए मंदीर कि आपकार दॉक्टर अनुमान दंद्रवु सरकार की जो पूझ महराजी हैं उनके बारे में के कहना चाहोगे महराजी तो बिलकुल साच्छात परमिश्र है महराजी तो भगवान से बहुत सर्वाव गये बच्वन से ही महराजी यह मंदर से ही है बाल भ्रमचारी है महराजी और महराजी बहुत दया लुग है सभी दया करते हैं बहुत बहुत धन्यवाद आपका आपका सुब नाम क्या है और जैसा कि उन्होंने कहा कि हनमान जी का सिंगार करना शंभव तो नहीं लेकिन हनमान जी की किरपा से ही हनमान जी का सिंगार कर पाते हैं क्योंकि भगवान ही भक्तों का सिंगार करते हैं लेकिन यहाँ पर भगवान की किरपा से भक्त भगवान का सिंगार कर रहा है शवी को जय जय स्यराम मिलते हैं किसी अगले महमान के साथ